ताली करोगी मुझसे? मैं तुम्हारे लिए टैक से बिलाती हूँ, लाओ मेरा फोन दो छोड़ो मुझे ये तुम क्या कर रहे हो? ये उफे फोन क्यों नहीं उठा रही है? तुम आखर कहां रहते होता हो? तुम्हारा घर कहां है? घर? क्या? वह, वहाँ पर देखो बहुत हो चुका, मेरे साथ मजाग मत करो तुम तुम्हारी बेकार की बातों के लिए मेरे पास टाइम नहीं है जल्दी करो अपना पता दो मुझे 703, Block 3, Runway Apartment वो मेरा घर है, मुझे तुम्हारा पता चाहिए बताया ना, 703, Block 3, Runway Apartment बताया पताया नहीं है हलो यंग हुआ, मेरी मदद कर सकते हो क्या तुमने पी रखी है थोड़ा सेल्फ कंट्रोल सीखो क्या तांगी हुई त्यांग हंग के साथ डील क्लोज करने जा रही है मैं चैजि इनके साथ पी रहे थे सिर्फ हिला रहे हो, मतलब नश्य में नहीं हूँ क्या तुम्हारी उनसे बड़ी गहरी दोस्ती हो गई है हां क्या उन्होंने याओ-याओ के केस की बात की उस केस के बाद में क्या प्लान है क्या वो उस केस में हारने के लिए तयार है बात करो क्या हो गया फिर से एक्टिंग ठीक है, जो भी है क्या तुम चल सकते हो? मैं तुम्हारे लिए कोई टैक्सी बुला देती हूँ या तो फिर यहाँ आसपास कोई होटेल देख देती हूँ तुम वहाँ पर आराम से रात बिता सकते हो तुम यह क्या करे हो, वापस करो छोड़ो मुझे, जाने दो नहलो, किन्शी पागल मत बनू, मैं तुम्हें वान करती हूँ मैंने एक बार तुम्हें छोड़ दिया था और आज तक पच्ता रहा हूँ और इस बार तुम्हें कहीं भी नहीं जाने दूँगा तुम्हारी एंगेजमेंट हो चुकी है, अपना मजाक मत बनाओ छोड़ो मुझे, जान दो क्या चाते हो तुम तुम्हें मेरी बात क्यों नहीं सुनी? कौन सी बात सुनो तुम्हारी? तुम्हें अपनी नकली शादी के बारे में सब को क्यों बताया? मैं तुम्हारी मदद कर सकता था तुम मेरी मदद नहीं कर सकते, मेरा फोन दे दो, फ्लीज किंचे क्या तुम मुझे एक और चांस दे सकती हो? तुम नशे में हो क्या तुम मुझे एक और मौका दे सकती हो? क्या तुम मुझे एक और मौका दे सकती हो? कैसा मौका चाहिए तुम्हें? हम दोनों के लिए एक और मौका. शादी करोगी मुझसे. मैं तुम्हारे लिए टैक से बिलाती हूँ. लाओ मेरा फोन दो. छोड़ो मुझे. ये तुम क्या कर रहे हो? दो साल हो गया हैं. मुझे लगा कि सब कुछ भूल कर फिर से शुरुआत करूँगा. मैंने सोचा कि मैं किसी और से शादी करूँगा और मेरी भी एक पैमिली होगी और आराम से रहूँगा, पर सुरो मेरी बात. मैंने सोचा कि मैं तुम्हें भूल सकता हूँ. जितना भूलना चाहता हूँ, उतना तुम याद आती हो. जबसे तुम वैंग जी से इनके साथ हैंग जो गई हो मुझे एक बाद समझ आई है जितना मैं तुम्हें अफरत करता हूँ उतनी ही तुम्हारी जादा फिक्र होती है तुम निखे में हो क्या तुम उसे शादी करोगी छोड़ो मुझे तुम मुझे हड़ कर रहे हो हड़ कर रहे हो मुझे यो हडिंग मी मुझे मेरे फोन दे दो सॉरी मताना वही रहो तुम नशे में हो कल तुमें पता चलेगा क्या हर्कत की तुम्obosure असल मैं हैंग जाऊ से लोटने के बाद ही मैं तुम्हें ये बात कहना जाता था मैंने खुछ से कई बार अपने दिल से ये बाते की है मैं तुम से शादी नहीं करूँगी पर क्यों? मेरी शादी हो चुकी है तुम भूल गया क्या? तुम्हें कुछ भी याद नहीं? मैं नहीं भूला तुम्हारी शादी नकली है क्या तुम भूल गई हो हम दोनों वकील है और कानून के हिसाब से तुम तलाक के बाद भी मुझसे शादी कर सकती हो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और वैसे भी क्या तुम पार्टन नहीं बनना चाहती हो मैडम टेंग और मिस्टर जीन अपनी लॉफ आम शुरू कर सकते है तो हम क्यों नहीं कर सकते है उसे शादी करो और तुम जो चाहे कर सकती हो बस करो बहुत हो चुका मैं तलाक नहीं लेने वाली हूँ हमारे किन पडिवार में मर कर अलग हो सकते हैं, लेकिन तलाक नहीं हो सकता हूँ तो फिर ठीक है, मैं तुम्हारे डैर्ट से बात कर सकता हूँ और बाकी सबको भी मना सकता हूँ यैंग हूँ को भी, अगर वो भी नहीं मानता है तो मैं उससे बात करने के लिए तयार हूँ नहीं है मैं तलाक नहीं लेने वाली हूँ मैं फिर सई शादी नहीं करूंगी समझे तुम अगर बात समझ में आ गई हो तो घर जाओ और सोजाओ हाँ लेकिन मैं समझ नहीं पाया तुम शादी नहीं करना चाहती थी फिर तुमने यांग हुआ से क्यों शादी की और उपर से तुम दोनों ने नकली शादी की है और अगर ये नकली है तो तुम तला क्यों नहीं ले सकती मैं समझ नहीं पा रहा हूँ तुम नश्ये में हो नहीं हो, क्या तुम उससे प्यार करती हो? जवाब दो, क्या तुम उससे प्यार करती हो? इससे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है क्यों लेना देना नहीं है? तुम घर जाओ और जाकर सो जाओ मुझे समझने आता है कि यांग हुआ ने तुम्हारे लिए क्या किया है तौँ जिनुवी मुझे जाने तौँ यांग हुआ गर जाओ तुमने बहुत भी रखी है तुम किंशी को जानते हो उससे जो भी कहना है उससे कल सुभा होश में आने की बाद कहना झाल